नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Netizen Tutor पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेक्निकल हेल्पर भर्ती से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो आइए दोस्तों, हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, rajasthan technical helper bharti जिसके result का कैंडिडेट्स काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे, उसका result आपका जनवरी के मिड में आउट किया गया। Result दोस्तों, result और आपकी जो रेस्पॉन्स की थी दोस्तों, उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिला, क्योंकि फर्स्टली जो आपकी आंसर की जारी की गई थी उसमें जो कैंडिडेट्स का रॉ स्कोर बैठ रहा था और फाइनल में जो आपका रॉ स्कोर बैठा वो उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिला है, जिसकी वजह से result से कैंडिडेट्स बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हैं। तो दोस्तों, आपकी टेक्निकल हेल्पर भर्ती का जो मामला है वो कोर्ट कोर्ट में पहुंच चुका है। साथ ही जो भी कैंडिडेट्स इस result से सेटिस्फाई नहीं हैं वो सभी दोबारा result निकलवाने की मांग कर रहे हैं। राजस्थान डिस्कॉम के तीनों बिजली वितरण कंपनियों में टेक्निकल हेल्पर भर्ती परीक्षा परिणाम नए सिरे से दोबारा जारी करवाने की मांग की गई है। झुंझुनू जिलाध्यक्ष विकास सैनी ने मुख्य सचिव मुख्यमंत्री कार्यालय को पत्र लिखकर परीक्षा परिणाम दोबारा से दोबारा से जारी करवाने की मांग की है। पत्र में बताया गया है कि परीक्षा परिणाम को चुनौती देने के लिए तेरह हज़ार तेरह हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आपत्ति दर्ज करवाई है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थर्टीन थाउजेंड प्लस कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पर आपत्ति दर्ज करी है result को लेकर। इतनी तो यहाँ पर दोस्तों आपकी वैकेंसी ही नहीं है जितने छात्रों ने यहाँ पर आपत्ति दर्ज कराई है। तो यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो result से सेटिस्फाई नहीं हैं, जिन्हें अपने result पर पूरा कॉन्फिडेंस था और उनका दोस्तों सिलेक्शन नहीं हो पाया है। तो इस वजह से आपकी यह भर्ती का जो मामला है कोर्ट में डला हुआ है और छात्र चाहते हैं कि result आपका दोबारा आए, क्योंकि दोस्तों यहाँ इस भर्ती में आपका काफ़ी टाइम वेस्ट हुआ है। बहुत बहुत दिनों बाद जाकर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था। साथ ही दोस्तों उससे भी ज़्यादा लेट आपका result डिक्लेयर हुआ। Result भी दोस्तों बिल्कुल फेयर तरीके से नहीं आया, जिसकी वजह से कैंडिडेट्स को अब याचिका दायर करनी पड़ी है हाई कोर्ट में।
इसके साथ ही विद्यार्थी विद्युत भवन में धरना प्रदर्शन कर चुके हैं और ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी को भी ज्ञापन दे चुके हैं। C P O S N S Nathawat से भी नथावत से भी मुलाकात कर चुके हैं। सुनवाई नहीं होने पर विद्यार्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। तो दोस्तों, यहाँ पर वो काफ़ी दिनों पहले धरना प्रदर्शन भी कर चुके हैं, लेकिन उनका यहाँ पर उससे कोई भी result नहीं मिला उन्हें, इसलिए बाद में फिर उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दर्ज की है result को दोबारा निकलवाने के सब्जेक्ट पर। तो यहाँ पर दोस्तों उम्मीद यहाँ पर थोड़ी कम है कि हाई कोर्ट के द्वारा डिसीज़न आपके फेवर में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर आयोग की तरफ से भी दोस्तों कोई भी नोटिफिकेशन या फिर कोई भी नोटिस या फिर result को लेकर अभी तक कोई भी अपडेट सामने नहीं आई है कि result दोबारा आ सकता है या फिर नहीं। तो इस वजह से आपके result दोबारा आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हैं। दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस भर्ती से रिलेटेड ऐसे ही और अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।